Guys SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको साउथ ऑस्ट्रेलिया वर्सेस विक्टोरिया के बीच में यहां पर Australia domestic one day cup का जो आपको मैच खेला जाता दिखेगा उसके बारे में। तो बहुत इंपॉर्टेंट मैच यहाँ पर आपके लिए रह सकता है क्योंकि बहुत बड़े बड़े चेंजेस हैं, तो आपके लिए मैच भी इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा है और मैच की डेडलाइन भी मॉर्निंग में है, तो आप काफ़ी अच्छा इस मैच से कर सकते हैं। मेरी सजेशन तो यही रहेगी कि आप इस मैच में अच्छा इन्वेस्ट कर सकते हैं। आपके लिए बहुत अच्छा मैच स्मॉल लीग के लिए भी बन सकता है और ग्रैंड लीग के लिए तो आपके लिए बहुत अच्छा मैच है ही। तो चलिए वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट कर लेता हूँ। पहले मैं आपको स्क्वाड पर लेके चलता हूँ। ये आप साउथ ऑस्ट्रेलिया का पहले आप स्क्वाड देख सकते हैं, जिसमें आपको एक दो चेंजेस देखने को मिलेंगे। आप स्क्वाड देख लीजिए। हम ड्रीम इलेवन की जब टीम डिस्कस करेंगे वहाँ पर मैं आपको बता दूँगा कि कौन से प्लेयर यहाँ पर आपको इस मैच में खेलते नहीं दिखेंगे। यहाँ पर जो मेनली प्लेयर्स अंदर आए हैं, रेयान गिब्सन अंदर आए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं रेयान गिब्सन अंदर आए हैं और कैमरन वैलेंटे अंदर आए हैं और दो प्लेयर यहाँ पर बाहर गए हैं जिनके बारे में हम टीम बनाते हुए बात कर लेंगे। ये ये विक्टोरिया का आप स्क्वाड देख सकते हैं, इसमें तो बहुत चेंजेस हैं। इनके जो मेन बॉलर्स हैं तीनों तीनों बाहर जा चुके हैं और यहाँ पर नए बॉलर्स अंदर आए हैं। देख सकते हैं Jack Evans, Sam Elliott, Braude Koch, तीनों नए बॉलर अंदर आए हैं और तीन जो इनके मेन बॉलर्स थे वो बाहर गए हैं और साथ में जेम्स सैम्योर भी अंदर आए हैं जिनके बारे में भी मैं मुझे आपको बताना है, तो हम इनके बारे में भी मैं आपको टीम बनाते हुए बता दूंगा। तो बहुत सारे चेंजेस हैं। मेनली मुझे लगता है आपको इस मैच में छः से सात चेंज देखने को मिल सकता है दोनों टीम्स की तरफ से। विक्टोरिया में तो डेफिनेटली यहाँ पर चार चेंज होने वाले हैं और यहाँ पर साउथ ऑस्ट्रेलिया में भी एक या दो चेंज हो सकता है। एक चेंज तो कंफर्म है, तो पांच चेंज तो आपको कंफर्म ही देखने को मिलेगा और छठा चेंज भी हो सकता है। ये आप पॉइंट्स टेबल देख सकते हैं जिसमें विक्टोरिया साउथ ऑस्ट्रेलिया दोनों नीचे है और दोनों का ये टूर्नामेंट खत्म हो चुका है। दोनों सिर्फ प्राइड के लिए खेलने वाली है। ये दोनों टीम्स का आप रिसेंट मैच का परफॉर्मेंस देख लीजिए, दोनों टीम्स बुरी तरीके से हार कर आ रही है। ये साउथ ऑस्ट्रेलिया का आप रिसेंट मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं, उसके अलावा ये बॉलिंग परफॉर्मेंस आप देख सकते हैं और ये विक्टोरिया का आप रिसेंट मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं और ये बॉलिंग परफॉर्मेंस देख सकते हैं। दोनों टीम की बॉलिंग बहुत कमज़ोर है। विक्टोरिया की तो पहले बॉलिंग स्ट्रॉन्ग भी थी जब इनके मेन बॉलर्स थे, लेकिन इस मैच में विक्टोरिया की भी बॉलिंग काफ़ी कमज़ोर हो चुकी है और मुझे ज़्यादा चांसेस लग रहे हैं कि साउथ ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीतने वाली है। ये आप फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लीजिए, साउथ ऑस्ट्रेलिया का है पूरे सीजन का, इसमें सभी प्लेयर्स का आपको फुल स्टैट्स प्लस इन्फो मिल जाएंगे। ये बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है।
ये विक्टोरिया का आप फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख सकते हैं। ये बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है। इसमें भी आपको सभी प्लेयर्स के फुल स्टैट्स प्लस इन्फो मिल जाएंगे। और एक प्लेयर के बारे में फिर से आपको बता देता हूँ, जो कि एक प्लेयर है साउथ ऑस्ट्रेलिया के नए ऑलराउंडर हैं, जो कि पिछले मैच में जिनको सात नंबर सातवें नंबर पर बैटिंग करने का मौका मिला था, कुछ खास नहीं कर पाए थे, लेकिन कमाल के प्लेयर हैं। मैंने आपको पिछले वीडियो में भी बताया होगा, सैम केयरबन नाम है उनका। उनका जो डोमेस्टिक में परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा था, 67 उनका बैटिंग का एवरेज था और 22 का उनका यहाँ पर और 23 के लगभग का उनका बॉलिंग एवरेज है। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालते हैं, काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर हैं, तो इनका आप ध्यान रखिएगा, आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक है। अगर खेलते हैं, मुझे लगता है खेलने चाहिए, एक चांस टीम और इनको देना चाहेगी तो डेफिनेटली आपके लिए ग्रैंड लीग के कैप्टनसी के ऑप्शन बनते हैं। इन पर कोई नहीं ध्यान देगा, आप प्लीज़ इन पर ध्यान दे सकते हैं। अब चलिए हम अपनी टीम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। पहले हम आ जाते हैं विकेट कीपर सेक्शन पर। तो यहाँ पर तो चारों जो प्लेयर्स हैं चारों इंपॉर्टेंट बनते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगा कैरी और हैंड्सकम को तो आप ले ही, जो कि दोनों ऑस्ट्रेलिया के लिए खेले हैं। कैरी तो अभी खेलते भी हैं, हैंड्सकम अभी हाल फिलहाल में नहीं खेल रहे, लेकिन कमाल के फॉर्म में हैंड्सकम चल रहे हैं और दोनों कमाल के बैट्समैन हैं। कैरी विकेट कीपिंग भी करेंगे और हैंड्सकम टीम के कैप्टन रहेंगे, दोनों चौथे नंबर पर आएंगे, दोनों इंपॉर्टेंट है, तो दोनों को तो आपको स्मॉल लीग में लेना ही है। लेकिन यहाँ पर सैम हार्पर भी कमाल के ऑप्शन है, जो कि ओपन करेंगे और साथ में विकेट कीपिंग के भी आपको पॉइंट्स दे सकते हैं। पिछले मैच में भी अच्छा खेले और अभी जो यहाँ पर शेफील्ड शील्ड वाला मैच हुआ है, यानी कि फर्स्ट क्लास वाला, उसमें भी हंड्रेड किया है, तो आप इनको भी डेफिनेटली ले सकते हैं, आपके लिए बहुत अच्छी डिफरेंशियल पिक है। ग्रैंड लीग में तो आपको मस्ट ट्राई करना है और स्मॉल लीग के लिए भी आपके लिए काफ़ी अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। हैरी नीलसन भी ओपन कर रहे हैं, तो आप इनको भी जीएल में जरूर ट्राई कर सकते हैं। बैटिंग सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर आपके लिए इस मैच में ज़्यादा ऑप्शन नहीं है। आपके पास में जो अच्छी ऑप्शन है उनको मैंने यहाँ पर सिलेक्ट करने की कोशिश की है। निक मेडिनसन, वेथरल और मार्कस हैरिस, तीनों मैं इंपॉर्टेंट प्लेयर्स के साथ जा रहा हूँ जो कि ज़्यादा फेमस है और तीनों अच्छे प्लेयर्स हैं। यहाँ पर वेथरल अभी तक उतना अच्छा नहीं खेले थे, लेकिन पिछला मैच में अच्छा परफॉर्मेंस था इनका, ओपन करेंगे और पिछले मैच में हाफ सेंचुरी कर कर आ रहे हैं। मार्कस हैरिस, इनका फॉर्म बहुत अच्छा है, शेफील्ड शील्ड में भी बहुत अच्छा था और इस सीजन भी दो ही मैच खेले हैं वनडे में, लेकिन अच्छा खेले हैं, तो दोनों अपनी टीम की तरफ से ओपन करेंगे और मेन बैट्समैन रहेंगे। निक मैडिनसन एक बहुत अच्छे बैट्समैन थे पहले, लेकिन अभी उनका कुछ परफॉर्मेंस गिरा है, फिर भी एक अच्छे प्लेयर है, वन डाउन आ रहे हैं, तो मुझे यही इंपॉर्टेंट लगे, इसलिए मैंने तीसरा बैट्समैन इनको अभी के लिए सिलेक्ट किया है। आपके पास ऑप्शन में ज़्यादा नहीं है, कैलम फर्गसन इस मैच के लिए अवेलेबल नहीं है, तो आप उनको मत ट्राई करिएगा। और नीचे से जाएंगे, जैक लेहमन बहुत नीचे आ रहे हैं, उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। एक ही आपके पास ऑप्शन है, दो आपके पास ऑप्शन बन जाती है, रेयान गिब्सन और जेम्स सैमुअल।
रियान गिब्सन, जेम्स सेम्योर में से मैं आपको बता दूं, रियान गिब्सन को आपने बिग बैश लीग में खेलते देखा होगा, मेनली एक फिनिशर का काम करते हैं। तो अब देखना होगा साउथ ऑस्ट्रेलिया उन्हें कहाँ खिलाती है। पाँचवें नंबर पर एक्सपेक्टेड है कि वह बैटिंग करेंगे, छठे नंबर पर भी आ सकते हैं। सैम्योर आपको पाँचवें छठे नंबर पर दिखेंगे और सैम्योर ने भी हाल में ही फर्स्ट क्लास में भी डेब्यू किया विक्टोरिया के लिए शेफील्ड शील्ड वाले गेम में रिसेंट में, जिसमें उन्होंने हाफ सेंचुरी भी लगाया है। तो आप डेफिनेटली सैम्योर को जीएल में ले सकते हैं, लेकिन स्मॉल लीग के लिए यही तीनों बैट्समैन मैं आपको सजेस्ट करूंगा। ऑलराउंडर सेक्शन में ट्रेविस हेड, विल सथरलैंड और जोनाथन मार्लो। ट्रेविस हेड और सथरलैंड को आपको डेफिनेटली लेना है। ट्रेविस हेड कमाल के फॉर्म में है और साथ में तो बॉलिंग भी कर रहे हैं, ऑफ स्पिन दस ओवर डाले थे पिछले मैच में, बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ में वन डाउन बैटिंग भी करेंगे। विल सथरलैंड एक बॉलिंग ऑलराउंडर, लेकिन बैटिंग भी अच्छी खासी करना जानते हैं और इनका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। बॉलिंग से तो काफ़ी अच्छा रहा है, बैटिंग से उतना अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन फिर भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तीसरा प्लेयर आप मार्लो की जगह चाहें तो कैरबर भी कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत अच्छे ऑप्शन है। अभी के लिए मार्लो को मैं इसलिए ले रहा हूँ, पिछले मैच में इन्होंने पाँच विकेट निकाली थी, भले ही रन इनको पड़े थे लेकिन इन्होंने पांच विकेटें भी ली थी और डेथ में बॉलिंग कराई थी, इसलिए मैं अभी के लिए इनको ले रहा हूँ। लेकिन कैरबर आपके लिए बहुत अच्छी ऑप्शन है, आप मार्लो की जगह कैरबर को भी ले सकते हैं, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालेंगे और मार्लो से ऊपर आपको बैटिंग करते भी दिखेंगे। मार्लो भी सातवें नंबर पर आएंगे, लेकिन कैरबर मुझे एक्सपेक्टेड है इस मैच में पाँचवें नंबर पर आने चाहिए, छठे नंबर पर तो पक्का आएंगे। मैच शॉर्ट भी है लेकिन उतना कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, आप ट्राई करना चाहते हैं तो जीएल में ही ट्राई करिएगा। बॉलिंग सेक्शन पर आते हैं, जहां पर पहले आप ध्यान रखिए तीन बॉलर्स को आपको नहीं लेना है, स्कॉट बॉलैंड, जेम्स पैटिंसन और जे हॉलैंड, तीनों अवेलेबल नहीं है इस मैच के लिए, आपको तीनों सिलेक्ट नहीं करना है। सॉरी गाइज, मैं आपको एक ऑलराउंडर के बारे में और बताना भूल गया, टॉड मर्फी भी स्क्वाड में है, ये लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, पिछले साल ये ऑस्ट्रेलिया के लिए अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप खेले थे, तो आप जीएल में ट्राई करना चाहते तो कर सकते हैं, एज अ बॉलर ही इनको करिएगा, बैटिंग ये नहीं करते हैं। तो तीनों मेन बॉलर्स अवेलेबल नहीं है विक्टोरिया की तरफ से, तो यहाँ पर मैं जो जिस जिस बॉलर को ले रहा हूँ, मैं यहाँ पर लॉलाइट पॉप को ले रहा हूँ, जो कि मेरी डिफरेंशियल पिक का काम करेंगे। लेग स्पिनर है तो हमेशा विकेट में रह सकते हैं और इनका बिग बैश लीग में भी मुझे परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा लगा था, तो मैं इनको ले रहा हूँ। वेस सैगर विकेट टेकर है, आपको पता है बिग बैश लीग काफ़ी अच्छा गया था, भले ही इस टूर्नामेंट में उनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा हो, लेकिन विकेट टेकर है। और नेक्स्ट मैं यहाँ पर ले रहा हूँ जैक इवेंस को। जैक इवेंस ही एक मेरे हिसाब से विक्टोरिया के इस मैच में मेन फास्ट बॉलर का रोल अदा कर सकते हैं, क्योंकि जो मेन यहाँ पर उनके फास्ट बॉलर्स हैं वो अवेलेबल नहीं है। तो जैक इवेंस मुझे पक्का पता है कि ये खेलने वाले हैं और ये विकेट टेकर है। छः मैचेस में दस विकेट है इनके बिग बैश लीग के करियर में, काफ़ी यंग प्लेयर है लेकिन अच्छे फास्ट बॉलर हैं, तो मैं इनको भी सिलेक्ट कर रहा हूँ। आपके पास ऑप्शन में एक बहुत अच्छी ऑप्शन है डैनियल वॉरेल, आप इनको ले सकते हैं, अच्छी स्विंग कराना जानते हैं, आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको सेफ जाना हो तो आप सिंपली एल पॉप की जगह पर उनको ले सकते हैं, लेकिन मैं अपने रिस्क पर एल पॉप को ले रहा हूँ। आपको सेफ जाना हो आप वॉरेल ले सकते हैं। एक दो प्लेयर्स और आपको खेलते दिख जाएंगे, जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो कॉरी केली खेल सकते हैं, अगर टीम चाहेगी तो उनकी जगह पर वैलेंटे को भी मौका दे सकती है। तो जो खेलता है आपके लिए ग्रैंड लीग की पिक रहेगी, क्योंकि दोनों बैटिंग बॉलिंग करना जानते हैं। एलियट भी खेल सकते हैं जो कि फास्ट बॉलर हैं, और ब्रैडे काउच भी खेल सकते हैं, लेकिन उतना रिकमेंड नहीं करूंगा, जीएल में ही आपको ट्राई करना हो तो करिएगा। तो ये अभी के लिए हमारी टीम बन जाती है, जिसमें कैप्टनसी मैं दूंगा ट्रेविस हेड को ही, जो कि आपको भी देनी चाहिए। और वाइस कैप्टनसी की दो ऑप्शन दे रहा हूँ, एलेक्स कैरी और पीटर हैंड्सकम। दोनों चौथे नंबर पर आएंगे। जस्ट कि यहाँ पर एलेक्स कैरी मुझे विकेट कीपिंग के पॉइंट्स देंगे, इसलिए मैं उनको एज अ वाइस कैप्टन कर रहा हूँ। आपको अगर थोड़ा सा सेफ जाना हो तो आप हैंड्सकम को भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका ओपोनेंट यहाँ पर मुझे पता है हैंड्सकम भी लेकर आ सकता है वाइस कैप्टन, और कैरी भी लेकर आ सकता है। मैं कैरी के साथ हूँ, आपको हैंड्सकम के साथ जाना हो आप जा सकते हैं। ग्रैंड लीग में आप ध्यान रखिएगा, ग्रैंड लीग में मार्कस हैरिस है आपके लिए अच्छे, वेल सथरलैंड है और यहाँ पर वेस एगर है। इन तीनों का आप जीएल में ध्यान रखिएगा, तीनों आपके लिए बहुत अच्छा रह सकते हैं। और एक प्लेयर के बारे में तो मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया हूँ, आप उनको डेफिनेटली ले सकते हैं। एक बार फिर से बता रहा हूँ, सैम कैरबर, आप उनका ध्यान रखिएगा। अगर, अगर खेल जाते हैं और साउथ ऑस्ट्रेलिया की पहले बॉलिंग आ जाती है तो डेफिनेटली आप इनको जीएल में कैप्टन कर लीजिएगा। और स्मॉल लीग टीम में भी मैं इनको लेने की कोशिश करूँगा अगर ये खेलते हैं तो। थोड़े से रिस्की है, ज़्यादा चांसेस हैं कि खेलने वाले, तो डेफिनेटली आप सैम कैरबर का ध्यान रखिएगा। ये अभी के लिए टीम है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाले हैं। जो आपको फाइनल टीम अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, तो वहाँ पर ज्वाइन करना ना भूलें। फाइनल टीम अपडेट आपको वहाँ पर मिल जाएगी। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करूंगा आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अगर आपको ऐसा लगा हो मैंने आपकी थोड़ी भी हेल्प की हो टीम बनाने में, तो आप प्लीज़ वीडियो को एक लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। और आप प्लीज़ कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको टेस्मेनिया और वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया वाली मैच की वीडियो चाहिए या नहीं। अगर आप मुझे बोलेंगे तो मैं डेफिनेटली इस मैच की भी वीडियो अपलोड करने की पूरी कोशिश करूँगा।